EPFO personal assistant 2024। जी हाँ, जैसा कि आप सभी देख रहे हो शॉर्ट नोटिफिकेशन आपका आ चुका है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे यहाँ पे Promotion के बारे में। कई कैंडिडेट लगातार कई सारी क्वेरी पूछते हैं कि सर इसका जो Promotion है वो आपका कब होता है, तो यहाँ पे प्राइवेट सेक्रेटरी बनने में कितना टाइम लगता है, साथ ही आ, आपके और भी आगे क्या क्या प्रमोशंस होते हैं उसके बारे में भी हम फटाफट से बात करेंगे। देखो सबसे पहले यहाँ पे बता दूँ 323 पद के लिए आपका आया हुआ है, लेवल सेवन का वैकेंसी है जिसका बेसिक पे होता है चौवालीस हज़ार नौ सौ और यहाँ पे जो भी आपको पर्सन अलाउंस आपको मिलते हैं वो सारे सेंट्रल गवर्नमेंट नॉर्म्स के थ्रू आप सभी को दिए जाते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी एक पीडीएफ का पेज आपको यहाँ पे दिया लगाया हुआ है। अब इसमें देख सकते हो कि इसमें लेवल सेवन मतलब पर्सनल असिस्टेंट का दिया गया है कि किस तरीके से प्रमोशंस आपका होता है स्टेनोग्राफर कैडर के थ्रू। आप सभी ने अभी देखा होगा कि स्टेनोग्राफर का कुछ दिन पहले वैकेंसी आया था और उस वैकेंसी से किस तरीके से हम पी पी एस बन सकते हैं, लेकिन पी ए बन सकते हैं। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर बता दूँ कि यहाँ पर जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है चार सौ चौंतीस, तो चार सौ चौंतीस में होता क्या है कि इनमें सभी जो वैकेंसी वो आपकी नहीं आती है, इनमें से लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट जो आपकी सॉरी फिफ्टी परसेंट जो आपकी वैकेंसी है वो आपकी ही आती है, ठीक है। तो ये दो हज़ार अठारह में वैकेंसी थी, ठीक है। अभी वैकेंसी आपकी बढ़ के हो गई होगी तो लगभग फिफ्टी परसेंट वैकेंसी जो तीन सौ तेईस आपको देखने को मिली है, ये टोटल फिफ्टी परसेंट ऑफ वैकेंसी आपको देखने को यहाँ पर मिली है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप सभी को और मैं बताना चाहूँगा, जितने भी कैंडिडेट जो कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए आप सभी Promotion के लिए कहीं ना कहीं ये वीडियो देख रहे हो, देखो सबसे पहली चीज़ कि जैसे ही आप प्राइवेट पर्सनल असिस्टेंट के तौर पे आप सभी ज्वाइन करते हो, उसके लगभग दो साल तक आपका जो कंफर्मेशन का जो पीरियड होता है वो आपका रहता है, ठीक है। उस कंफर्मेशन पीरियड के बाद आपको तीन साल का जो टाइम है वो आपको और लगता है प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट में आपका बनने में, क्योंकि ये जो पोस्ट होती है अड़तालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट आप सभी की रहती है। तो ओवरऑल यहाँ पे अगर मैं बता दूं कि फाइव इयर्स का जो पूरा टेन्योर है वो आपका रहता है पीएस की पोस्ट के लिए। तो जितने भी कैंडिडेट्स जो कहीं ना कहीं प्रिपरेशन कर रहे हैं, यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि ये बहुत अच्छा चांस आप सभी के लिए आया हुआ है। और पीएस के बाद एक अच्छी चीज़ रहती है कि यहाँ पर अगर आप जो अभी एपीएफसी जो अभी वैकेंसी आई थी असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर की, तो अगर आप चाहो तो एपीएफसी भी आप इससे बन सकते हो, मतलब फंड कमिश्नर भी अगर आप चाहो तो आप बन सकते हो। तो जितने भी कैंडिडेट एफसी यहाँ पे है, जितने भी कैंडिडेट जो कहीं ना कहीं प्रिपरेशन कर रहे हैं अलग अलग एग्जाम्स की, सारी जो भी आपको एलिजिबिलिटी है वो अदर एग्जाम्स के कंपैरिजन में सेम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। पेपर में भी ज़्यादा कुछ लेवल नहीं रहेगा। सारी जो भी डिटेल्स रहेंगी यहाँ पे आपको मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे कर ले। बाकी नीचे टेलीग्राम ग्रुप इंस्टाग्राम का दिया गया, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप यहाँ पे एडमिट कार्ड रिजल्ट सारी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिलेंगी टेलीग्राम ग्रुप में। कोई भी क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पे आप सभी ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। इवन वहाँ पर भी मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट्स आप सभी को देने की। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कम्युनिटी पोस्ट पर भी आपको टाइमली अपडेट मिल।